Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये चौदहवां पार्ट है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, मैं डेली बेसिस पे आप सबको प्रैक्टिस करा रही हूँ और डेली बेसिस पे आप सब प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। वैकेंसीज कभी भी आए, चाहे जहाँ कहीं की भी आए, आप बस तैयार रहिए। यहाँ पे MPVARG2, UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC TI two and सभी स्टेट के Physical Education प्रिपरेशन करने वाले यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। और थ्योरी सेशन के लिए चैनल के Playlist में जाइए, सभी चीज़ों का, सभी टॉपिक का, सभी चैप्टर का Playlist में आपको थ्योरी सेशन अच्छे से पढ़ाया गया है। तो दोस्तों, हम सब मिलकर के इस सेशन को पूरा करेंगे और जहाँ पे जो गलतियाँ होंगी हम सब मिलकर के सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों, चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। दोस्तों, कंसिस्टेंसी जो है एक ऐसी चीज़ है जिससे कुछ भी किया जा सकता है, कुछ भी हासिल किया जा सकता है। तो प्रैक्टिस से ही आप महान बन सकते हैं, प्रैक्टिस से ही सब कुछ हासिल किया जा सकता है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, कोशिका शरीर से नाड़ी संवेदन का संचार किसकी सहायता से करता है? With help which nerve sensation is transmitted, transmitted from the cell body. तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, यहाँ कोशिका शरीर की बात कर रहा है, नर्व यानी न्यूरॉन की बात कर रहा है। तो जो सेल बॉडी होता है वो शरीर से नाड़ी संवेदन का संचार किसकी सहायता से करता है? तो जो न्यूरॉन होता है, जैसे कि आप जानते हैं न्यूरॉन के तीन पार्ट होते हैं। ये आपका न्यूरॉन हो गया, ये बीच वाला भाग जो है इसका हम सेल बॉडी कहते हैं, और ये जो है हमारा डेंड्राइट्स होता है, ठीक है, ये डेंड्राइट्स होता है जैसे कि आप देखे होंगे। और यहाँ से एक्सॉन निकलता है, ठीक है, यहाँ से एक्सॉन निकलता है जहाँ पूंछ पे जा करके कई सारे भागों में बढ़ जाता है। तो इसे हम डेंड्राइट्स कहते हैं, जो क्या करता है, संदेशों को प्राप्त करके दूसरे न्यूरॉन से संदेशों को प्राप्त करते करके कहाँ जाता है, ये आपको सेल बॉडी की ओर जाता है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, कोशिका शरीर से नाड़ी संवेदन का संचार किसकी सहायता से करता है? तो संचार प्राप्त करता है दूसरे न्यूरॉन से, संदेशों को प्राप्त करता है डेंड्राइट्स, और फिर पहुंचाता कहाँ है, सेल बॉडी की ओर, यानी कि साइटॉन की ओर। और साइटॉन यानी सेल बॉडी से उन संदेशों को फिर दूसरे न्यूरॉन तक कौन ले जाता है और हमारे अंगों तक कौन ले जाता है, मांसपेशियों तक ले जाता है, वो ले जाता है आपका एक्सॉन, ये आपका एक्सॉन ले जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारे डेंड्राइट्स है, न्यूरॉन है, तीन भाग होते हैं, ठीक है। जो डेंड्राइट्स होती है वो संदेश प्राप्त करता होता है, जो संदेशों को प्राप्त करके दूसरे न्यूरॉन से सेल बॉडी की ओर ले जाता है। एक्सॉन जो है प्रेषण करता है यानी भेजने वाला होता है। प्रत्येक न्यूरॉन में एक एक्सॉन होता है जो एक मीटर लंबा होता है और साइटॉन के एक छोटे से यानी सेल बॉडी के एक छोटे से एक्सॉन उभार से निकलता है, आगे चलकर छोटे छोटे शाखाओं में बढ़ जाता है, जिसे हम एक्सॉन टर्मिनल या टर्मिनल फाइबर या साइनेप्टिक नोब्स या टेलीडेंडिया कहते हैं।
न्यूरॉन को डेंड्राइट से पेशियों या ग्रंथियों से जुड़े रहते हैं। ठीक है, तो ये क्या करता है, संदेशों को प्राप्त करके एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तथा संदेशों को सिग्नल्स यानी संदेशों का प्रसारण कर पेशीय तंतु के गुच्छे के रूप में अंगों तथा वापस तंत्रिका तंत्र को भेजता है। यहाँ पे तो कोशिका शरीर से यानी कि सेल बॉडी से संदेशों का जो संचार है किसकी सहायता से होता है, तो एक्सॉन के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, डीएनए का पूरा नाम क्या है? डीएनए का पूरा नाम है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। जैसा कि जो हमारा कोशिका होता है दोस्तों, ये हमारा कोशिका है, इसके बीच में हमारा केंद्रक होता है, और इसी में जो है क्रोमेटिन जालिका होती है जो लंबे धागों के समान होती है। जब बाद में पतले धागों में बढ़ जाती है उसे गुणसूत्र कहते हैं, जिसमें डीएनए, डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। और डीएनए जो है यह हमारे केंद्रक और न्यूक्लियस का 80 से 90% भाग होता है, जिसके द्वारा एक जो लक्षण होते हैं एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचते हैं, यानी कि डीएनए से जीन का निर्माण होता है। और जीन क्या करते हैं, और अनुवांशिकता का वाहक होते हैं, यानी कि जो जेनेटिक लक्षण होते हैं एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाते हैं। डीएनए के डबल हेलिक्स मॉडल का खोज जो है वाटसन और क्रिक ने किया था। इनको उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। यह डीऑक्सीराइबो शुगर फॉस्फेट तथा नाइट्रोजनी क्षार ए जी टी सी का बना होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्न में रक्त से कौन संचालित होता है? Which of the following is carried by blood. तो दोस्तों यहाँ पे एंजाइम्स, ऑक्सीजन, हार्मोन, ये सभी जो है रक्त के द्वारा ही हमारे समस्त कोशिकाओं तक पहुँचती हैं। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, किस प्रकार का तंतु एक तंतु, सॉरी दोस्तों, किस प्रकार का तंतु एक दूसरे तंतु को जोड़ने में सहायता करता है? Which type of fibre helps in connecting one fibre to another. ठीक है, तो दोस्तों वह होता है आपका कनेक्टिव टिश्यू, यानी कि संयोजी ऊतक। जो कनेक्टिव टिश्यू होता है दोस्तों वो एक तंतु को दूसरे तंतु से जोड़ता है, जिसके अंतर्गत हमारे कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत जो है हमारा adipose tissue, reticular and white fibre, tendon, ligament, cartilage, bone यानी अस्थि, ब्लड एंड लिम्फ यानी लसिका, ये सभी जो है जितना मैं नाम ली ये सभी कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत आते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, नाड़ी प्रणाली में अंगों की संख्या है। Which is the number of organ in the nervous system. नाड़ी प्रणाली यानी कि नर्वस सिस्टम में अंगों की संख्या है। तो दोस्तों नर्वस सिस्टम में अंगों की संख्या तीन है। कितनी है? तीन है। कौन कौन सी? सी एन एस, ठीक है, C N S, P N S and A N S. C N S का मतलब सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिसके अंतर्गत हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आता है। अब पी एन एस का मतलब पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, जिसके अंतर्गत हमारे जो तिरालीस जोड़े नाड़ियाँ आती हैं वो आती हैं। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के अंतर्गत तिरालीस जोड़े नाड़ियाँ आती हैं, जिसमें से जो दिमाग से निकलती हैं नाड़ियाँ उसको हम कॉर्निथल नाड़ी कहते हैं, और जो स्पाइनल कॉर्ड से निकलती हैं उसको स्पाइनल नाड़ी कहते हैं। तो बारह जोड़े नाड़ियाँ जो है हमारे दिमाग से निकलती हैं, जिसे हम कॉर्निथल नाड़ी कहते हैं, और इकतीस जोड़े नाड़ियाँ हमारे स्पाइनल कॉर्ड से निकलती हैं, जिसके, जिसे हम स्पाइनल नाड़ी कहते हैं। एंड तीसरा होता है A N S, autonomic nervous system. Autonomic nervous system जो है अपने आप काम करता है, इस पर हमारा कोई बस नहीं होता, उठते सोते जागते हर समय होता रहता है। और ये दो प्रकार का होता है, sympathetic nervous system and parasympathetic nervous system. क्रोध उत्तेजना के समय हमारा सिंपैथेटिक एक्टिव रहता है और शांत अवस्था में जो हमारा होता है वो पैरासिम्पैथेटिक एक्टिव रहता है। इसलिए हम सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को द्वंद्व प्रतिद्वंद्व प्रणाली भी कहते हैं और पैरासिम्पैथेटिक को हम शरीर की आश्रयदाता प्रणाली कहते हैं, जो प्रेम, खुशी, हर्ष, विषाद, हर्ष यानी कि शांत अवस्था में काम करता है, जबकि खतरा, भय, दुख, शोक आदि स्थिति में कार्य कौन करता है? Sympathetic system. Question number छः है, प्रति मिनट ली गई हवा की मात्रा को क्या कहते हैं? The amount of air taken in per minute is called. दोस्तों इसको हम श्वास मिनट आयतन एंड मिनट आयतन दोनों कहते हैं। Breathing minute value and minute value दोनों कहा जाता है, इसे यहाँ पे ए और बी दोनों राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, नाड़ी प्रणाली में निहित होता है, यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम में कॉन्सिस्ट ऑफ। अभी जस्ट मैं बताई हूँ कि जो हमारा नर्वस सिस्टम होता है तीन भाग होता है, सी एन एस यानी central nervous system, P N S peripheral nervous system, A N S autonomic nervous system. तो जो हमारा सी एन एस होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, उसे, उसके अंतर्गत हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आता है।
क्वेश्चन नंबर आठ है कि एमसी मेरी कॉम का संबंध है। आप सबको पता है एमसी मेरी कॉम बॉक्सिंग से संबंधित है, ये मणिपुर की रहने वाली है और ये 2012 लंदन ओलंपिक में कांस्य पदक भी जीती थी। और इनका पूरा नाम है मैंगते चंगनी चंगनेई जैंग मैरी कॉम और ये मूल रूप से मणिपुर की निवासी हैं। और मैरी कॉम जो है छः बार विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता के विजेता रह चुकी हैं। इन्होंने 2012 लंदन ओलंपिक में कांस्य पदक भी जीता था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से कौन सा ऊर्जा प्रवाहित करने का स्थानीय प्रभाव नहीं है? Which of the following is not local effect of energy delivery. तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं इसमें आपका डिक्रीज मसल स्पॉजम यानी कि मसल स्पॉजम में कमी, increase elasticity of soft tissue यानी सॉफ्ट टिश्यू के लचीलापन में वृद्धि, इंक्रीज सेल मेटाबॉलिक रेट यानी सेल मेटाबॉलिक दर में वृद्धि, ये तीनों के तीनों हमारा जो स्थानीय प्रभाव हैं। जबकि मसल टोन का बढ़ना स्थानीय प्रभाव नहीं है। अगर मसल टोन आपका बढ़ता है तो पूरे शरीर का बढ़ता है। जब कोई आप एक्सरसाइज करते हैं, एक्टिविटी करते हैं तो पूरी बॉडी में हमारा प्रभाव पड़ता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस है, दो दिनों तक चलने वाली पुरुष डेकाथलॉन प्रतियोगिता में एथलीट्स एथलेटिक्स की कौन सी स्पर्धा पहला दिन आयोजित की जाती है? तो दोस्तों डेकाथलॉन जो है वह पुरुषों के लिए होती है, जो द, कुल दस इवेंट्स होता है और दोनों दिन पाँच पाँच इवेंट्स होते हैं, जिसमें चार ट्रैक और छः फील्ड इवेंट्स होते हैं। जिसमें से पहला दिन का ट्रिक होता है सौ मीटर का लंबा शर्ट पहन के ऊंची कद से चार सौ मीटर दौड़ा। यानी पहले दिन में पहला इवेंट होता है सौ मीटर दौड़, लंबा शर्ट पहन के यानी लंबा से लंबी कूद, शर्ट से साठ फुट, ऊंची कद यानी ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़ा। यानी कि पहले दिन सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, शॉर्ट पुट, ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़ होता है। और दूसरे दिन आपका ट्रिक है कि एक सौ दस मीटर का हर्डल लेकर डी पोजे पंद्रह सौ मीटर दौड़ा। यानी कि पहला इवेंट दूसरे दिन का होता है एक सौ दस मीटर का हर्डल रेस, और डी पोजे का मतलब होता है डी से डिस्कस थ्रो, पो से पोल वाल्ट, जे से जेवलिन थ्रो, अब पंद्रह सौ मीटर दौड़। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका चक्का फेंक यानी डिस्कस थ्रो है, पोल वाल्ट है एंड पंद्रह सौ मीटर दौड़ है। ये तीनों के तीनों जो है आपके दूसरे दिन की स्पर्धा है, बट प्रथम दिन की स्पर्धा आपका गोला फेंक है। कौन सा है? साठ फुट। ठीक है, यहाँ पे साठ फुट आपका option number C right answer होगा। ठीक है, एंड क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्न में से कौन सा शारीरिक स्वास्थ्य का घटक है? Which of the following is a component of physical health. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मस्कुलर स्ट्रेंथ जो है ये हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस यानी कि शारीरिक स्वास्थ्य का घटक है। आपका मसल्स जो है स्ट्रेंथ राइट है, अच्छा है, यानी कि हमारे जो फिजिकल फिटनेस है उसको फिजिकल फिटनेस कहते किसे हैं कि daily routine work without any fatigue, daily, daily के कार्य को बिना थकावट के या थकावट में करना और जो भी आपत्ति समय होता है उसके लिए भी बरकरार शेष एनर्जी रखना, इसको हम फिजिकल फिटनेस कहते हैं। इसको दो भाग में डिवाइड किया गया है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness. Health related physical fitness के अंतर्गत हमारा muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition आता है। यहाँ पे मस्कुलर स्ट्रेंथ आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है कि समाजशास्त्र के दृष्टिकोण से निम्न में से कौन सा कारक मानव व्यक्तित्व के विकास में सबसे अधिक सार्थक है? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा कल्चर यानी संस्कृति। समाजशास्त्र के विकास में जो है व्यक्तित्व के विकास का सबसे अधिक साधक है या सार्थक शब्द है वो है संस्कृति, कल्चर, जो हमारे व्यक्तित्व का विकास करता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, शारीरिक शिक्षा के आधारभूतों को शक्ति प्रदान करता है। What strengthens the fundamentals of physical education. तो दोस्तों शारीरिक शिक्षा के आधारभूतों को शक्ति प्रदान करता है वैज्ञानिक तथ्य। जितने भी आजकल जो हमारे नया चीज़ जुड़ रहे हैं, इन, जो हमारा किनसियोलॉजी एंड बायोमैकेनिक्स, ये वैज्ञानिक तथ्य के आधार पर ही बनाए गए सब्जेक्ट है, इसके अंदर जोड़ा गया है और इसके बिना जो Physical Education है वो अधूरा होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, डेंड्राइट्स की भूमिका अन्य न्यूरॉनों से आवेश ग्रहण करना और उनको ले जाना होता है। The role of dendrites is to receive charges from other neurons and carry them. तो जैसे कि आप अभी मैं जस्ट बताई हूँ, ये हमारा न्यूरॉन है, इसके ये डेंड्राइट्स भाग है, ठीक है। न्यूरॉन्स के तीन भाग हैं, डेंड्राइट्स और सेल बॉडी, बीच वाला भाग सेल बॉडी है और एक्सान, ठीक है।
ये हमारा न्यूरॉन है। तो डेंड्राइट्स क्या करता है, दूसरे न्यूरॉन से संदेश को प्राप्त करता है, यानी कि संदेश प्राप्त करता न्यूरॉन डेंड्राइट्स है, और ये संदेश दूसरे न्यूरॉन से संदेश को प्राप्त करके सेल बॉडी की ओर भेजता है। फिर ये सेल बॉडी से एक्सॉन के द्वारा दूसरे न्यूरॉन में चला जाता है। तो संदेश को प्राप्त करता है डेंड्राइट्स, लेकर के सेल बॉडी की ओर भेजता है, और सेल बॉडी से संदेश को दूसरे जगह ले जाता है या दूसरे न्यूरॉन या हमारे मांसपेशियों और अंगों की तरफ वो एक्सान होता है। तो प्राप्त करता, संदेश प्राप्त करता है डेंड्राइट्स और संदेश प्रेषण करता है यानी भेजने वाला है एक्सान। तो दोस्तों डेंड्राइट्स किसकी तरफ भेजता है, तो सेल बॉडी की ओर, ठीक है, या साइटान की ओर। सेल बॉडी को साइटान भी बोला जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किडनी के अपर लोब्स में जो ग्रंथि स्थित होती है उसे हम क्या कहते हैं? The gland located in the upper lobes of the kidney is called. Kidney के ऊपर जो अपर लोब ऊपर स्थित होती है उसको हम एड्रिनल ग्लैंड कहते हैं, एड्रिनल ग्रंथि कहते हैं। एड्रिनल ग्रंथि से जो हमारा स्रावित होता है हार्मोन्स, जो कार्टेक्स मेडुला, इसके दो भाग होते हैं। इसमें से ग्लूकोकार्टिकोइड्स एंड मिनरलोकार्टिकोस्टेरॉइड्स या खनिज नियंत्रण हार्मोन एंड एड्रेनालिन और नॉन नॉर एड्रेनालिन हार्मोन स्रावित होता है। इसमें से जो आप भाग आपका ग्लूकोकार्टिकोइड्स होता है, ये प्रोटीन के उपापचय को नियंत्रित करता है और इसका मुख्य कार्य चयापचय मेटाबॉलिज्म तथा प्रतिरक्षा इम्यून सिस्टम पर नियंत्रण करना होता है। एक हार्मोन होता है एड्रिनल ग्रंथि से मिनरेलोकार्टिकोइड्स या खनिज नियंत्रक हार्मोन, जिसको हम एल्डोस्टेरॉन भी कहते हैं, ये साल्ट रिटेनिंग हार्मोन्स भी कहा जाता है, जो रक्त स्राव और इलेक्ट्रोलाइट्स के संतुलन पर नियंत्रण करता है। आंत में सोडियम और पोटेशियम आदि तत्वों के अवशोषण को बढ़ाता है। कौन? मिनरेलोकार्टिकोस्टेरॉइड, जिसे हम हिंदी में खनिज नियंत्रण हार्मोन कहते हैं। नेफ्रॉन नलिका में सोडियम, पोटेशियम तथा खनिज लवणों के पुनरावशोषण में को बढ़ाता है और इसकी कमी से एडिसन रोग हो जाता है। जान लीजिएगा, मिनरेलोकार्टिकोइड्स खनिज नियंत्रण हार्मोन की कमी से। एंड गोनेडोकॉर्टिकोइड्स सेक्स हार्मोन्स, जो महिलाओं के एस्ट्रोजन और पुरुषों के एंड्रोजन को स्रावित करता है। दोनों महिला हार्मोन पुरुष और महिला के अंगों, लैंगिक अंगों के विकास में सहायक होते हैं। दूसरा भाग होता है मेडुला, जिसके अंतर्गत एड्रेनालिन और नॉर एड्रेनालिन होता है। जो एड्रेनालिन हार्मोन होता है वो विषम परिस्थितियों का नियंत्रक हार्मोन होता है। एड्रेनालिन हार्मोन जो है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, यानी कि सिंपैथेटिक, जो हमारे अग्रेसिव अवस्था में दुख, क्रोध, आपत्तिजनक स्थिति में एक्टिव रहता है। तो जो एड्रेनालिन होता है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र से नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को नियमित करता है। कार्यकारी अंगों इफेक्टर्स ऑर्गन के अल्फा और बीटा रिसेप्टर्स को प्रभावित करता है।
इसे लड़ो या उड़ो हार्मोन, फ्लाइट या फ्ले हार्मोन भी कहते हैं एड्रेनालिन को। यह हमें संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करता है अतः मानसिक तनाव की स्थिति में अधिक मात्रा में उत्पन्न होता है, जैसे क्रोध आने पर, डरने पर, घुटने घुटन होने पर, भूख लगने पर यह बढ़ जाता है, जिसके कारण रक्तदाब भी बढ़ जाता है, परंतु अंग अंतरांगों की क्रिया जो है वो सभी धीमी हो जाती हैं। ठीक है, और चिकित्सा जो है, चिकित्सक जो है इसको रूप में भारत हृदयाघात, हार्ट अटैक के बाद हृदय को तुरंत काम करने के लिए एड्रेनालिन का इंजेक्शन देते हैं, जिससे उसमें उत्तेजना बढ़े, काम करे। ठीक है, तो एड्रेनालिन की कमी से जो होता है हमारा खनिज व जल की मात्रा शरीर में कम हो जाती है और यानी निर्जलीकरण, डिहाइड्रेशन हो जाता है, रक्तदाब कम हो जाता है, रुधिर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं, त्वचा का रंग का रंग कांस्य हो जाता है और जिसे पेशियाँ, जिगर और मस्तिष्क कमजोर और उपापचय दर यानी बी एम आर और शरीर ताप घट जाता है, भूख की कमी, मिचली, घबराहट होने लगती है और हाथों, गर्दन, कभी कभी अन्य भागों में त्वचा में मेलेनिन के कारण अजीब सा कांस्य वर्ण हो जाता है। ठंडी, गर्मी, संक्रमण आदि के प्रति संवेदनशीलता बढ़ जाती है। रोगी कुछ दिनों में मर जाता है। एड्रिनल कॉर्टेक्स नष्ट हो जाने पर व्यक्ति तुरंत मृत्यु हो जाती है। इसका मुख्य कारण मूत्र के साथ सोडियम का अत्यधिक उत्सर्जन होता है। इसी के कारण इस हार्मोन को जीवन रक्षक हार्मोन, लाइफ सर्विंग हार्मोन भी कहते हैं। याद रखिएगा, एड्रेनालिन हार्मोन को जीवन रक्षक हार्मोन यानी लाइफ सर्विंग हार्मोन भी कहते हैं और फाइट फ्ले हार्मोन यानी लड़ो या उड़ो हार्मोन भी इसको कहा जाता है। ठीक है, ये अनुकंपी तंत्रिका तंत्र से नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को नियमित करता है। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र यानी sympathetic nervous system. Question number सोलह है, मनुष्य के हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है? How much time does human heart heart take a beat once? तो दोस्तों जीरो पॉइंट एट सेकेंड का समय लगता है। एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है और साठ बहत्तर का आप भाग देंगे तो जीरो पॉइंट एट सेकेंड आता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है। दोस्तों केमिकल नेम है विटामिन बी ट्वेल्व का साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन यह एकमात्र ऐसा विटामिन है जिसे कोबाल्ट पाया जाता है सहयोगी तत्व के रूप में। यह रक्त निर्माण में विशेष सहयोग होता है, डीएनए के संश्लेषण में सहयोग होता है। इसकी कमी से पर्निशस एनीमिया रोग हो जाता है एंड एनीमिया भी यानी कि मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, पर्निशस एनीमिया हो जाता है। मेगालोब्लास्टिक एनीमिया जो होती है आरबीसी के बनने से पहले ही इसके संबंधित स्रोत असामान्य हो जाते हैं, जिसे हम एरिथ्रोब्लास्ट भी कहते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? दोस्तों आप सबको पता है विटामिन ई का जो रासायनिक रासायनिक नाम है उसको हम विटामिन ई के रासायनिक नाम को टेकोफेरॉल कहते हैं और इसकी कमी से प्रजनन संबंधी रोग हो जाता है, रिप्रोडक्टिव डिजीज। हम विटामिन ई को beauty vitamin and anti sterility vitamin यानी कि बांझपन रोधी विटामिन भी कहते हैं। महिलाओं में एबॉर्शन, पुरुषों में नपुंसकता एंड पैरालिसिस भी हो जाता है, पुरुष तो स्त्रियों में बांझपन हो जाता है, आरबीसी का उत्पादन रुक जाता है, न्यूरोलॉजी समस्या यानी कि मेंटल डिसऑर्डर भी हो जाते हैं विटामिन ई की कमी से। लेकिन मुख्य रूप से प्रजनन संबंधी रोग रिप्रोडक्टिव डिजीज हो जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है, राइट है। उबेर कप महिला बैडमिंटन से संबंधित है, ये भी राइट है। रंगास्वामी कप हॉकी से संबंधित है, पुरुष से, ये भी सही है। जबकि नेहरू ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है, क्रिकेट से नहीं, ये आपका सही सम्मिलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर बीस है, एक रक्त की बूंद में कितने सेल्स होते हैं? How many cells are there in drop of blood? दोस्तों पचास हजार यानी कि दस मिलियन, ठीक है, दस हजार में एक मिलियन होता है तो पचास हजार यानी कि पचास हजार यानी कि पाँच मिलियन आपका सेल्स होता है। एक रक्त की बूंद में कितने सेल्स होते हैं? पाँच मिलियन। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, पारिभाषिक शब्द दोहरी गलती किस खेल से संबंधित है? The term double fault is related to which game? Double fault यानी दोहरी गलती जो है लॉन टेनिस से संबंधित है, याद रखिएगा, ठीक है, टेनिस से संबंधित है, लॉन टेनिस से। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और इस और लॉन लॉन टेनिस के अंतर्गत जैसे कि दोहरी गलती यानी double fault, ace, backhand, forehand, deuce, court, grip, ball boy, service, side line आदि इससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, नीचे दिए गए विकल्पों में संक्रामक रोग कौन सा है? Which of the following is an infectious disease? दोस्तों यहाँ पे एड्स, डिप्थीरिया, टीबी, इस सभी के सभी जो है संक्रामक रोग हैं। ये जो संक्रामक रोग होता है वह ऐसे व्यक्ति से या जंतुओं से फैलते हैं जिन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से फैलते हैं। इसका माध्यम जो है हवा, पानी, मल, मूत्र एंड दूषित भोजन होता है एंड रक्त या वायरस हो सकता है, जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, जीवाणु, विषाणु, ये सभी चीज़ें होती हैं। और यहाँ पे देखते हैं जो एड्स है वो आपका एच I V virus के द्वारा होता है। एच I we का फुल फॉर्म होता है human immuno deficiency virus. And जो आपका डिप्थीरिया है, डिप्थीरिया जो होता है वह बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है, जिसको हम डिप्थीरिया को रोहिणी भी कहते हैं। याद रखिएगा, डिप्थीरिया जो हमारे गले में जाली बन जाता है, जिससे सांस लेने में दिक्कत होती है, तो डिप्थीरिया या जिसे रोहिणी भी कहा जाता है, वो रोहिन कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थेरी नामक बैक्टीरिया से फैलता है। एक प्रकार का जैसे कोरोना वायरस होता है। एंड जो तपेदिक होता है, टीबी होता है, जिसे हम क्षय रोग भी बोलते हैं, और ट्यूबरकुलोसिस, टीबी मतलब ट्यूबरकुलोसिस, जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के द्वारा फैलता है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, मैराथन धाव दौड़ में दौड़ने की दूरी कितनी होती है? तो दोस्तों आप सबको पता है बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर यानी कि छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, सामान्यतः दो से तीन गुना सांद्रता बढ़ाने के लिए आहार प्रणाली को तैयार करना जो कि मांसपेशी ग्लाइकोजन के एकत्रीकरण को बढ़ाता है, इसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों जो इसे हम ग्लाइकोजन लोडिंग कहते हैं। आप जो स्पोर्ट ट्रेनिंग के अंतर्गत इन सभी चीज़ों को ग्लाइकोजन लोडिंग क्या होता है, अब पहले से इसमें ग्लाइकोजन यानी कि कार्बोहाइड्रेट खा लिया जाता है और जिससे हमारे अंदर जो ग्लाइकोजन की संख्या होती है ज़्यादा होती है, और हम जब भी एक्टिविटी करते हैं ये, ये जो ग्लाइकोजन होता है तुरंत हमको ऊर्जा में कन्वर्ट होकर के शक्ति देता है। तो ग्लाइकोजन लोडिंग के बारे में एक अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा आपको। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, थॉमस कप का संबंध किससे है? तो थॉमस कप पुरुष बैडमिंटन से और उबेर कप महिला बैडमिंटन से। यहाँ भी थॉमस कप है बैडमिंटन से, यानी कि अगर पूछेगा पुरुष से है कि महिला से है तो पुरुष बैडमिंटन से है, उबेर कप महिला बैडमिंटन से। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, अमृत दीवान कप संबंधित है। तो दोस्तों अमृत दीवान कप किससे संबंधित है? तो यह बैडमिंटन से ही संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्नलिखित में से कौन सी चोट बास्केटबॉल खिलाड़ियों में आम है? Which are the following injuries is common among basketball players? तो दोस्तों बास्केटबॉल जो है बहुत स्पीड वाला और एजिलिटी वाला खेल है, जिसमें टखने की अग्रपार्श्विक अस्थिबंध यानी कि anterior anterior lateral ligament injury of ankle में एंकल में चोट लगने की ज़्यादा संभावना होती है, एक दूसरे से पैर टकरा जाता है। एंड क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, हमारे शरीर में वसा और टिश्यू के मेल को क्या कहते हैं? तो the compo combination of the fat and tissue in our body is called. तो दोस्तों हमारे शरीर में वसा और टिश्यू के मेल को बॉडी कंपोजिशन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? बॉडी कंपोजिशन बोला जाता है।
यानी कि ऊर्जा की अतिरिक्त मात्रा शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित होती है, स्टोर होती है। हालांकि शरीर में वसा की अत्यधिक मात्रा मोटापा यानी ओबेसिटी बढ़ाती है, जो कि नुकसानदायक भी होती है। किसी व्यक्ति की शारीरिक बनावट यानी कि जो बॉडी स्ट्रक्चर होती है उसको दो भागों में बांटा गया है दोस्तों बॉडी कंपोजिशन को, एक लीन बॉडी मास, एक fat body mass. Lean body mass यानी दुबला पतला शरीर आकार और दूसरा फैट बॉडी मास यानी कि मोटा शरीर आकार, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि लोहे से क्या निर्मित किया जाता है जिसे हम आहार से प्राप्त करते हैं। What is made from in iron the we get from diet. दोस्तों आप सबको पता है आयरन से जो है हीमोग्लोबिन का निर्माण होता है और हीमोग्लोबिन क्या करता है, हमारे ऑक्सीजन को लेकर के हमारे कोशिकाओं तक ले जाता है और हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त का रंग जो है वो लाल दिखाई देता है। ठीक है, तो यानी कि लोहा यानी आयरन को हम संक्षेप में एफ ई बोलते हैं, प्रदर्शित करते हैं। यह हीमोग्लोबिन का महत्वपूर्ण घटक है जिसकी कमी से रुधिर या क्षीणता यानी एनीमिया हो जाता है और सुरक्षा तंत्र इम्यूनिटी सिस्टम दुर्बल हो जाता है। हीमोग्लोबिन के रासायनिक संयोजन में ग्लोबिन प्रोटीन जैसे हीमोग्लोबिन हीम प्लस ग्लोबिन यानी कि हीम आयरन और ग्लोबिन प्रोटीन से मिलकर बना होता है। ठीक है, ग्लोबिन नामक प्रोटीन हीम नामक लाल रंग के पदार्थ से जुड़ी रहती है। रुधिर का रंग लाल रंग हीम के कारण ही होता है। हीम की वलय में केंद्रीय भाग आयरन का होता है और जैसे कि प्रति सौ एम एल रक्त में पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन जो है हमारे शरीर में गैसों के परिवहन में सहायक है। क्वेश्चन नंबर तीस है, सामान्य हवा में ऑक्सीजन कितने परसेंट होता है? तो आप सबको पता है सामान्य हवा में ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट और carbon dioxide zero point zero three percent, nitrogen अठहत्तर परसेंट होता है। और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जितना वायु होती है सामान्य हवा में उतना ही हमारे अंदर जाती है, तो इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन जाता है इंस्पायरेशन में और एक्सपायरेशन वायु शोषण में बाहर आता है सोलह परसेंट। ठीक है, यानी चार परसेंट ही यूज होता है, सोलह परसेंट बाहर आ जाता है। और जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है जीरो पॉइंट थ्री परसेंट जाता है, लेकिन फोर पॉइंट फोर परसेंट बाहर निकलता है। ठीक है, और जो नाइट्रोजन होता है उसका कोई यूज नहीं होता, जितना वायुमंडल से अठहत्तर परसेंट जाता है अठहत्तर परसेंट ही पूरा का पूरा बाहर निकल आता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, खेल जो प्राचीन समय में लॉर्ड अपोलो के समक्ष आयोजित किए गए थे वो कौन सा खेल है? Game which were held in ancient time before Lord Apollo. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि स्पार्टा काल में जो है एक पान हेलेनिक गेम हुआ करता था, अखिल यवन पान हेलेनिक समारोह, जिसमें से ओलंपिक, पीथियन, इस्थिमियन, नीमियन चार खेल हुआ करते थे। ओलंपिक जो है वह ओलंपस पर्वत के मैदान पर जीयस देवता को, देवता यानी कि आकाश देवता के श्रद्धांजलि के लिए किया जाता था। यह यह ध्यान रखिएगा, जीयस देवता को आकाश देवता, अपोलो देवता को सूर्य देवता, समुद्र देवता को पोसेडियन कहा जाता है। और दूसरा खेल होता था पीथियन, जो डेल्फी पर्वत के मैदान पर होता था और अपोलो यानी कि सूर्य देवता के श्रद्धांजलि पर। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका पीथियन गेम। ठीक है, पीथियन गेम अपोलो यानी सूर्य सूर्य देवता के समक्ष आयोजित की जाते थे। तीसरा होता था इस्थीमियन, जो आपको कोरिंथ नामक स्थान पर होता था समुद्र देवता यानी पोसेडियन के सम्मान में। चौथा होता था नेमियन खेल, जो आपको आर्गेलिज नामक स्थान पर होता था जीएस देवता के सम्मान में। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, डबल नेल्सन कार्यनीति किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों जो डबल नेल्सन कार्यनीति है वो कुश्ती से संबंधित है। किससे संबंधित है? कुश्ती से। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, उस देश का नाम बताइए जो सबसे अधिक बार विश्व फुटबॉल जीता है। दोस्तों ये उस देश का नाम है ब्राजील। जैसा कि आप जानते हैं फीफा वर्ल्ड कप जो है 2022 का दोहा कतर में हुआ और 2018 का रसिया में हुआ जिसका विजेता फ्रांस था, और 2022 का दोहा कतर में हुआ जिसका विजेता अर्जेंटीना था, और तेईसवां जो है 2026 में संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा में होगा। याद रखिएगा जो 2022 में ऑस्ट्रेलिया जो जीत, अर्जेंटीना जीता है, दूसरा तीसरा बार जीता है। ब्राज़ील अब तक जो है आपका पाँच बार जीत, जीत चुका है, उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इक्यानवे और दो हज़ार दो। और 2022 में जो दोहा कतर में हुआ था अर्जेंटीना जीता है तीन बार, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ छियासी और दो हज़ार बाईस। दोस्तों अभी तक ब्राज़ील पाँच बार, इटली और जर्मनी चार बार, अर्जेंटीना तीन बार, फ्रांस दो बार, उरुग्वे दो बार, इंग्लैंड एक बार, स्पेन एक बार जीता हुआ है। सबसे ज़्यादा बार कौन जीता है? आपका ब्राज़ील। उसके बाद दूसरा स्थान पर इटली और जर्मनी है, तब तीसरा स्थान पर आपका अर्जेंटीना तीन बार है। और दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत जो है 2030 में शुरू हुआ था, याद रखिएगा। फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुआ था? तो फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत जो है 1930 में उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में शुरू हुआ था। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, मुख्यतः स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? हेल्थ मेनली डिपेंड्स ऑन। दोस्तों ये जैविक यानी कि जो हमारा बायोलॉजिकल प्रोसेस होता है उस पर निर्भर करता है। हमारा जो स्वास्थ्य होता है बायोलॉजिकल प्रोसेस पर निर्भर करता है, जैविक क्रियाओं पर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कुश्ती में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो दोस्तों कुश्ती में जो है प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है उन्नीस सौ पचासी में नम्बियार एथलीट, ओम प्रकाश भारद्वाज बॉक्सिंग में और बालचंद भास्कर भागवत को कुश्ती में दिया गया था। तो यहाँ पे कुश्ती में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला था बाल भागवत को।
ठीक है, और यह पुरस्कार खेल विभाग मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा खेल प्रशिक्षकों को उनकी सेवाओं के लिए दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, कोशिका का नियंत्रण केंद्र बिंदु है। The control centre of the cell, तो आप सबको पता है वो होता है न्यूक्लियस, जो कोशिका के समस्त अंगों की क्रियाओं की नियंत्रित करता है। ठीक है, न्यूक्लियस होता है। और न्यूक्लियस की खोज, केंद्र की खोज उन्नीस सौ अठारह सौ इकतीस में रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। इसके अंदर क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिस पर जीन यानी कि गुणसूत्र जो होता है डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है, यानी क्रोमोसोम्स, और जिससे जीन का निर्माण होता है, जिसका इसको कोशिका का मस्तिष्क या कंट्रोल सेंटर भी कहा जाता है आपको, न्यूक्लियस यानी केंद्र को। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, स्वास्थ्य शिक्षा में बुनियादी सिद्धांत कहाँ से प्रारंभ होता है? तो दोस्तों किसी भी चीज़ का बुनियादी सिद्धांत जो है जानकारी से अनभिज्ञता यानी कि अवेयरनेस से इंफॉर्मेशन से प्रारंभ किया जाता है। जो भी बच्चों को जानकारी है उससे हम जानेंगे, समझेंगे और उसी के अनुसार हम जो नहीं जानते हैं उसकी जानकारी देते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, उंगली की चोट लगने पर किस प्रकार की बैंडेज का प्रयोग किया जाता है? Which type of bandage is used in case of finger injury? तो दोस्तों इसमें रोलर बैंडेज का प्रयोग किया जाता है। उंगली की चोट लगने पर रोलर बैंडेज का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में अड़तीस MCQ क्वेश्चंस। आप आई होप कि आप सभी को ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए, हम सब मिल करके उसको सॉल्व करेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।